स्वागत है आप सभी लोग का Technical Education यूट्यूब चैनल पर। आज हम वीडियो में बात करने वाले हैं रेलवे ने खत्म की ग्रुप डी की पोस्ट। जी हाँ दोस्तों, रेलवे ने यहाँ पर ग्रुप डी की जितनी भी पोस्टें थी उनको अब खत्म कर दी है, कैंसिल कर दी है। देख लीजिए यहाँ पर नीचे पेपर में निकला हुआ है, आपको हम दिखाते हैं। यहाँ पर साफ साफ लिखा है रेलवे ने खत्म की ग्रुप डी की पोस्ट। देख लीजिए यहाँ पर रेलवे ने खत्म की ग्रुप डी की पोस्ट। अठारह सौ लेकर छियालीस सौ ग्रेड पे वाले जितने भी यहाँ पर ग्रुप डी के कर्मचारी थे अब उनको ग्रुप सी में इंक्लूड कर दिया गया है, अब उनको ग्रुप सी में रखा जाएगा। अड़तालीस सौ प्लस ग्रेड वाले जितने भी कर्मचारी थे उनको ग्रुप ए और ग्रुप बी में रखा जाएगा। ग्रुप सी की सुविधाओं का मिलेगा फायदा। जितने भी कर्मचारी ग्रुप डी में पहले थे अब उनको ग्रुप सी में रखा जाएगा और उनको यहाँ पर सुविधाएँ मिलने वाली है। देख लीजिए यहाँ पर रेलवे ने साफ साफ क्या कहा है और रेलवे ने यहाँ पर ग्रुप डी की जितने भी पोस्टें थी उनको यहाँ पर ख़त्म कर दिया है, मतलब उस पर अब कभी भर्ती निकलेगी नहीं। और जितने भी कर्मचारी ग्रुप डी के थे इन सभी को अब ग्रुप सी में शामिल कर लिया गया है। रेलवे ऐसा बहुत दिनों से करता आ रहा है, जितने भी यहाँ पर ग्रुप डी की सारी पोस्टें हैं उनको धीरे धीरे खत्म कर दे रहा है और वहाँ पर ठेकेदार या फिर कॉन्ट्रैक्ट बेस पर भर्तियों को रख रख रहा है। और बाकी जो ग्रुप सी की पोस्टें हैं टेक्नीशियन की या फिर आपकी जो जितने भी I T I base हैं टेक्निकल, उस सारे में आपका ग्रुप सी में रखा जाएगा। आने वाले भर्तियों में देखने को मिलेगा कि ग्रुप डी में जितने भी सारे पोस्ट थी स्वीपर की, माली की, वो सारे आपके कॉन्ट्रैक्ट बेस पर रखी जाएंगी। रेलवे बोर्ड ने ग्रुप डी की ग्रेड को खत्म करने का फैसला लिया है। रेल कर्मचारी ने ग्रेड पे के अनुसार ग्रुप सी में ही रखे जाएंगे। अठारह सौ लेकर अट्ठाईस सौ ग्रेड पे पर काम करने वाले जो कर्मचारी ग्रुप डी में आते थे अब उनको ग्रुप सी में माना जाएगा। ग्रुप ए या ग्रुप बी में अधिकारी वर्ग के कर्मचारी आते हैं, जबकि शेष ग्रुप सी वाले कर्मचारी जो हैं वो अठारह सौ लेकर छियालीस सौ ग्रेड पे वाले यहाँ पर आपके ऑफिसर रैंक के कराते हैं, जबकि ग्रुप सी में बाकी को शामिल किया जाएगा। मतलब यहाँ पर ग्रुप डी वाले जितने भी पोस्ट हैं उनको ख़त्म कर दिया गया है और उनको जो ग्रुप डी ग्रुप डी में थे ही उनको ग्रुप सी में अब शामिल कर लिया गया है। देख लीजिए यहाँ बताया गया है कि ग्रुप सी में क्या क्या सुविधाएं मिलेंगी। एक कदम बढ़िया भी है, जितने भी कैंडिडेट यहाँ पर ग्रुप डी में थे उनको ग्रुप सी में रखने पर सुविधाएं भी मिलेगी। बहुत दिन से मांग भी रखा जा रहा था कि जो जो उनको हैं उनको सुविधाएं नहीं मिल पा रही हैं, वो टेक्नीशियन का काम कर रहे हैं, वैसा कर रहे हैं और ग्रुप डी में हैं तो उनको ये सारी सुविधाएं यहाँ पर मिलने वाली है। देख लीजिए यहाँ पर टाइप टू और टाइप थर्ड का उनको क्वार्टर भी मिलेगा। ये यहाँ पर इंडियन रेलवे जो एन एफ I R है यहाँ पर बहुत दिन से मांग भी उठा रही थी कि इन कैंडिडेट को इसमें रख दिया जाए। देखिए यहाँ बताया गया है कि जितने भी यहाँ पर ग्रुप डी से ग्रुप सी में क्या क्या सुविधाएं यहाँ पर मिलने वाली है। तब रेलवे के आदेश पर पारित हुआ है कि ग्रुप डी के कर्मचारियों को ग्रुप सी में लेकर उनके लिए सुविधाजनक कदम उठाया गया है। रेलवे बोर्ड के आदेश के अनुसार अठारह सौ लेकर अट्ठाईस सौ ग्रेड पे वाले कर्मचारियों को ग्रुप सी में लिया जाएगा। रेलवे बोर्ड ने ग्रुप डी के कर्मचारियों को ग्रुप सी में रखने का आदेश बहुत ही सराहनीय है, बहुत अच्छा कदम है। ग्रुप डी कर्मचारियों को ग्रुप सी में लेने वाले के बाद उनकी सुविधाएं का फायदा भी मिलेगा। देख लीजिए यहाँ पर साफ साफ बताया गया कि जितने भी कर्मचारी यहाँ पर अठारह सौ लेकर अट्ठाईस सौ ग्रेड पे वाले हैं उनको ग्रुप सी में रखा जाएगा और ग्रुप डी की यहाँ पर जगह को ख़त्म कर दी गई है। दोस्तों आशा करता हूँ ये अपडेट आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट लगा। चैनल को लाइक करिएगा।
वीडियो को शेयर करिएगा। आने वाले जितने भी वैकेंसी होगी उस सारे में यहाँ पर हमको देखने को मिलेगा ग्रुप डी की बहुत ही कम पोस्ट आएगी, सारे को ग्रुप सी में इंक्लूड कर लिया जाएगा या फिर ग्रुप डी को एकदम ही खत्म कर देती है सरकार। देखने को देखने को मिलेगा आने वाली वैकेंसी में। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।